Hi everyone, welcome back to a new video. और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रोमानिया work permit के बारे में। ये work permit दो साल का है, ठीक है, और वर्क visa है, प्रॉपर वर्क visa है, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। यूरोपियन कंट्री है रोमानिया और जल्द ही ये शेंगेन जोन में भी शामिल होने वाली है। तो अभी जो आपको कॉस्ट लग रही है वो फिर भी ठीक है, लेकिन अब जैसे ही ये शेंगेन जोन में आ जाएगा 2024 में, आपको इसकी जो जो भी वर्क परमिट्स होंगे या जो वर्क visa होंगे उनकी जो कॉस्ट है एकदम से बहुत ज़्यादा हाइक इसमें मिलेगा, ठीक है। फिर भी जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लें, ठीक है। अब जो ये कैटेगरीज हैं ये जनरल कैटेगरीज हैं, इसमें हर कोई अप्लाई कर सकता है। ई सी आर हो, ई सी एन आर हो, जो भी जाना चाहता है उनके लिए ये अच्छी रहेंगी, ठीक है। तो इसमें सर सबसे पहली पोस्ट है वो है फैक्ट्री वर्कर की, ठीक है। और इनकी जो रिक्वायरमेंट है फैक्ट्री में काम करने के लिए हज़ार नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, ठीक है। और इनकी जो Salary रहेगी वो है छियासठ हज़ार इंडियन रुपीज़, ठीक है। फैक्ट्री पैकर यानी कि जो पैकिंग का काम करेंगे फैक्ट्री में, नंबर ऑफ वैकेंसीज है 500 और जो Salary रहेगी वो है छियासठ हज़ार इंडियन रुपीज़। नेक्स्ट है agriculture worker, number of vacancies है 500 और जो Salary मिलेगी इनको भी वो है छियासठ हज़ार इंडियन रुपीज़। नेक्स्ट है general labour, number of vacancies इसमें भी हैं 300 और जो Salary मिलेगी आपको वो है छियासठ हज़ार इंडियन रुपीज़। उसके अलावा माइनर्स की रिक्वायरमेंट है, जो कि नंबर ऑफ रिक्वायरमेंट जो है माइनर्स में वो है 200 की और जो Salary इनकी है वो है एक Lakh छियालीस हज़ार रुपये। एनिमल फार्म वर्कर, इनकी रिक्वायरमेंट है 100 यानी कि 100 एनिमल फार्म वर्कर चाहिए जिनकी की Salary है छियासठ हज़ार रुपये। Taxi driver, number of vacancies है इसमें छियासठ हज़ार, ओ सॉरी नंबर ऑफ वैकेंसीज इसमें है 50 और Salary है छियासठ हज़ार इंडियन रुपीज़। और इसमें एक कैटेगरी है टिलर की, जिसकी नंबर ऑफ रिक्वायरमेंट इसमें है 100 की और इनकी जो Salary है वो है तिरासी हज़ार रुपये टिलर की, ठीक है। तो ये जो जनरल कैटेगरीज थे जैसे कि general worker, warehouse worker, warehouse worker number of requirement है इसमें 300 की, 300 वेयर हाउस वर्कर चाहिए, Salary रहेगी छियासठ हज़ार इंडियन रुपीज़, ठीक है। तो इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हो। सारी जनरल कैटेगरीज हैं, ठीक है। पैकिंग हो, पैकिंग हो, एग्रीकल्चर हो, फैक्ट्री में काम करना हो आपको, वेयर हाउस में काम करना हो, टैक्सी ड्राइवर या ड्राइवर की मैंने वैसे पहले भी डाली है, तो इसमें टैक्सी ड्राइवर की है, अगर उसमें भी आप जाना चाहते हो तो वो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। बाकी जो हैवी ड्राइवर और लाइट व्हीकल लाइट व्हीकल ड्राइवर थे, उनकी सैलरी तिरासी हज़ार रुपये है। ये टैक्सी ड्राइवर है तो यहाँ पर इनकी सैलरी है छियासठ हज़ार रुपये, ठीक है। अब बात करते हैं टर्म एंड कंडीशंस की। तो देखो, जब आप अप्लाई करोगे तो आपको वर्क वीडियो और इंट्रोडक्शन वीडियो भेजना होगा सीवी के साथ और अपने अदर डॉक्यूमेंट्स के साथ। अदर डॉक्यूमेंट्स में आ जाते हैं आपके passport, PCC, police clearance certificate, ये आपको बाद में भेजना होगा, लेकिन सबसे पहले आपको भेजना है आपका सीवी, पासपोर्ट, ठीक है, और डिजिटल फोटो, डिजिटल फोटोग्राफ जो कि एचडी क्वालिटी में हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको भेजनी होंगी। और बाकी जो टर्म एंड कंडीशंस हैं वो भी बता देता हूँ। वर्किंग डेज रहेंगे आपके यहाँ पर छः दिन, एक दिन आपकी छुट्टी रहेगी। वर्किंग आवर्स रहेंगे एट आवर्स, ठीक है, आठ घंटे की ड्यूटी है, ओवर टाइम आपको अलाउड है। तो आप जो आपको मैंने सैलरी बताई है छियासठ हज़ार, वो आप सत्तर अस्सी हज़ार तक भी पहुंचा सकते हो अगर आप ओवर टाइम करते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है अगर आप करना चाहते हो तो। जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है यानी कि work permit है, ये है दो साल का, ठीक है। तो दो साल का ये work permit है और ओवर टाइम अलाउड है। मोड ऑफ इंटरव्यू होगा आपका CV selection with work video experience, should know basic English and with suitable experience for technical position. तो यहाँ पर टेक्निकल पोजीशन मैंने आपको बताई नहीं है, तो आप सिंपल एक अपनी वर्क वीडियो या फिर एक सिर्फ अपनी इंट्रोडक्शन वीडियो भेज सकते हो। क्वालिफिकेशन बेसिक इंग्लिश आपको आनी चाहिए, ऐसी कोई खास इसमें क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। एज लिमिट बता देता हूँ, तेईस साल से ऊपर और पैंतालीस साल तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इंश्योरेंस आपको प्रोवाइड किया जाएगा, मेडिकल भी आपको दिया जाएगा, खास जैसे कि फर्स्ट एड, और जो नहीं दिया जाएगा जैसे कि ग्लासेस, यानी कि अगर आप चश्मा वगैरह पहनते हो तो वो नहीं दिया जाएगा। डेंटिस्ट का अगर आपका कुछ खर्चा है तो वो नहीं दिया जाएगा। बाकी सब कुछ आपको फर्स्ट एड में provide free of cost company की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। टैक्सेस की बात कर लेते हैं। जो टैक्स पड़ता, पड़ता है वो एम्प्लॉयर पे के पे करेगा आपका, तो जो सैलरी आपकी रहेगी वो आपको पूरी मिलेगी, ठीक है। एनुअल लीव्स आपको यानी कि जो साल भर की छुट्टियां हैं वो आपको 21 दिन की यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। तो ये रही वीडियो और सारी डिटेलिंग मैंने आपको बता दी है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.